बारिश लोथ ये।
जनाब, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ डीसी साहब से भी और ये ए साहब और जेई साहब जो है, इनकी वजह से होकर के ये प्रॉब्लम आ रही है डिपार्टमेंट पीएचई। आज बाईस साल हो गए हैं इस टैंक को, ये टैंक अधूरा बना हुआ है, इसका दिखा रहे हैं कि पानी चल रहा है। सिर्फ चोर ये बोल रहे हैं कि इस टैंक में पानी जो है चालू हालत में टैंक पानी चल रहा है, कोई पानी नहीं चल रहा। हमने, हमें सख्त प्रॉब्लम है पानी की और जब भी पानी की ज़रूरत पड़ती है हम तीन चार किलोमीटर से जाकर पानी लाते हैं कंधे पर उठा करके। हमें सख्त परेशानी है और हमारे बच्चे भी जो हैं जी, हमारे रिक्वेस्ट है ये जो डीसी साहब हैं कि ताकि इसकी इंक्वायरी हो, ये इसका कहाँ सरिया कहाँ चला गया, इसका सीमेंट कहाँ चला गया, किसने खा लिया।
ठहर एक मिनट एक मिनट।
जनाब डीसी साहब से रिक्वेस्ट है कि इसकी इंक्वायरी चलाई जाए और इसका जो है बहुत बुरा हाल है, ये कंडीशन आपके सामने है टैंक की और ये इसका सब कुछ चोरी हो चुका है और पानी दिखा रहे हैं कि पानी चल रहा है, कोई पानी नहीं चल रहा है। रिक्वेस्ट करता हूँ मैं इसकी इंक्वायरी की जाए और मीडिया के बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मीडिया हमारे पास पहुँची है। मैं ये आवाज़ उठाने के लिए मैं इनका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ।
चलो सर।
बाकी इस साइड में फ्लैश मारते
मैं मारी लैमा एक मिनट रुको इत्थे इत्थे सारे बंदे इत्थे खलो। इत्थे बंदे सारे उंदे हत्थ उप्पर करो।
अच्छा इस साइड फ्लैश मारो ये मकान ही आ गया ताकि टैंक जड़ा है मकान सामने पूरा ये।
हमें हाथ ऊपर करो ना।
हल्का ऊपर छजला का सरपंच शहीद चौधरी बोल रहा हूँ। आज आपने जैसे देखा, यहाँ बहुत सारे मेरी बहनें, मेरी बेटियाँ, मेरे भाई, मेरे अजीज़ पानी के लिए यहाँ इकट्ठे हुए हैं। इनको पानी दस्तियाब नहीं है। मैं तफसील से बात करूँ आपसे कि ये एक बोरवेल स्कीम है जो आज से तीन साल पहले ये बोर हुआ है। और इस बोर, आप देखेंगे इस बोर को भी आप ले लें। बोर के बाद आप, मैं आपको बताऊँ कि ये मशीनरी जो आ, हमारे सामने पड़ी है, इस तरफ राइट साइड राइट साइड हमारी मशीनरी पड़ी है। ये मशीनरी एक साल पहले से आके यहाँ डाल दी है। मुझे लगता है कि इस मशीनरी पे लाखों रुपए खर्च हुए होंगे। ये मशीनरी जो पड़ी है यहाँ, इस पर लाखों रुपए खर्च हुए होंगे। और बदकिस्मती से मैं कहूँगा ये हमारी इस इलाके की आवाम की बदकिस्मती है कि मशीनरी इस हाल में पड़ी हुई है। मैंने कई बार ज़िम्मेदार अफसरान से गुजारिश की कि आप आइए और इसके हाल देखिए। आप देखेंगे, आप इस, आप देखेंगे इसको जंग आलूदा हो चुकी है और बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, बारिश में पड़ी हुई है यहाँ ये ये मशीनरी। मुझे इसका एस्टिमेटेड कास्ट तो गवर्नमेंट जाने, लेकिन मैं ये कहूँगा कि हमारी बदहाली का ये बड़ा सबूत है कि मुझे नहीं लगता कि अगर सेम यही हालत रहेगी तो पचास साल बाद तक भी हमें कोई, पचास साल बाद तक भी हमें कोई पानी यहाँ मिल सके। मैं आज इस इसके साथ साथ यहाँ हमारा ये टैंक बना है, आप नहीं पंप रूम बना है, टैंक तो अब बेस टैंक बना ही नहीं है, पंप बना है। पंप रूम जो बना है वो पंप रूम क्रैक हो गया है, पंप रूम क्रैक हो गया। मैं उसके अंदर लेके चलूँगा आपको, मैं आपको कैमरे हाँ, ये ये हमारा पंप रूम है, इसमें शगाफ आ चुके हैं, ये क्रैक है, बरसात का पूरा पानी इसके अंदर जाता है। अगर आप इस मशीनरी को उसके अंदर इंस्टॉल करेंगे तो ये मशीनरी कितने देर तक चल पाएगी, ये महकमा खुद ही जाने, इसका फ़ैसला करे। मैंने चंद दिन पहले यहाँ के ज़िम्मेदार अफसरान से गुजारिश की कि आप इस इस जो ये स्कीम है इसके बारे में हमें इसका स्टेटस बताएं कि ये कब चलनी है, इस पर पैसा कितना लगा है और इसका जो बाकी पैसा बचा है उसकी क्या पोजीशन है। मुझे किसी ऑफिसर ने कोऑपरेट नहीं किया। मैंने कल की बात है, मैं आप मीडिया के ज़रिए ये भी बताऊं कि कल मैंने एसडीएम साहब से फ़ोन पर बात हुई, उन्होंने कहा मैं फ़ौरन पीएचई वालों को डायरेक्ट करता हूँ, वहाँ वो जाएंगे और जाके देखेंगे क्या हाल है। मुझे कोई पीएचई का एक जुम्मा आदमी बोलता है, कहता है मैं पुंछ में हूँ, आप मुझसे बात कर लो, तो ये काम ऐसे ही चलते रहते हैं। मुझे इस मुझे इसकी ट्रांसलेशन मैं नहीं कर सकता हूँ कि ये हम ये काम ऐसे ही चलते रहते हैं, कैसे चलते रहते हैं। ये एक इंक्वायरी कमीशन चाहते हैं हम, उस इंक्वायरी कमीशन के सामने यहाँ की पब्लिक भी होगी, मैं भी बैठूँगा, यहाँ के ज़िम्मेदार, यहाँ पंच सरपंच भी बैठेंगे, हम उसके ज़रिए ऑफिसर के सामने हम स्टेटमेंट देंगे और हम ये जामिया इंक्वायरी के ज़रिए चाहते हैं कि इस स्कीम पर कितना पैसा खर्च हुआ। आपने हमारा पंप रूम देखा, ये देखें इसकी पंप रूम की क्या हालत है। ये एक इनकी मशीनरी जो है उसकी एक पाइप पड़ी है, डीजल पाइप है, पेट्रोल पाइप है, मैं नहीं जानता हूँ। आप इसको देखेंगे ये ऐसे रास्ते में पड़ी हुई है। पंप रूम को देखें, अंदर जाके देख सकते हैं, पंप रूम बिल्कुल क्रैक है और उसमें पानी जब बरसात का पानी होता है पानी से भर जाता है, गोया ये एक वाटर टैंक की ऐसी इस वक्त पोजीशन में है। मैं आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए मैं ये भी गुजारिश करूँगा कि इस स्कीम पे हुए अखराजात का एक बाख्तियार कमेटी के ज़रिए तहकीकात होनी चाहिए। अगर ऐसी कमेटी जिस जो जिसका कोई किसी से कोई ताल्लुक ना हो, मुझे डी साहब से उम्मीद है कि डी साहब इसके लिए एक इंक्वायरी कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करेंगे और इस इसके मतलब इंक्वायरी होगी, इस पर किस किस ने पैसा खाया, कितना पैसा खाया। अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे बहुत सारे जुमा लोग हैं जो महकमा के अंदर बैठे हैं। अगर उनके घरों की पोजीशन देखेंगे, उनके पास गाड़ियाँ देखेंगे, उनके आला शान महलात देखेंगे तो आ, मैं आ, आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए मैं इस इस पूरी स्कीम के मतलब एक जामिया इंक्वायरी, एक बाख्तियार ऑफिसर के ज़रिए इंक्वायरी चाहता हूँ। मुझे डीसी राहुल यादव साहब पर पूरा भरोसा है कि वो इंक्वायरी कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करेंगे और इस पर हुए अखराजात का पूरा जो तखमीना है वो आवाम के आवाम के सामने रखेंगे। आप इसमें देखेंगे, शायद आपको ये भी ना पता हो कि इसमें आगे भी एक टैंक बना हुआ है, जिस टैंक के अंदर इस वक्त ही जंगली जानवर मरे हुए पड़े हुए हैं। मैं ये कहूँगा सरकार से सरकार से मेरा मुतालबा है, एडमिनिस्ट्रेशन से मुतालबा है कि जनाब कि एक कमेटी भेज दीजिए, उस कमेटी के ज़रिए हम तहकीकात करवाएँ कि कहाँ पाइप लगी, किस तरफ लगी, कहाँ लगनी चाहिए थी, जहाँ लगनी चाहिए थी वहाँ नहीं लगी और जहाँ नहीं लगनी चाहिए थी उस तरफ लगा दी। हालांकि सरकार के ये दावे हैं कि जल शक्ति योजना के ज़रिए हम घर घर नलका देंगे। मुझे नहीं लगता कि मोदी साहब का ये सपना जो है, ये ख्वाब जो है पूरा होने वाला है। आप हमारे घरों की हालत देखिए, मेरे बच्चे, मेरे बुज़ुर्ग, मेरे भाई यहाँ पीछे बैठे हैं, आप देखेंगे ये स्कूल नहीं जा सकते हैं, बच्चे पानी लाते हैं, पानी दो किलोमीटर दूर से जाकर दरिया से लाते हैं और दरिया में गंदा पानी है, गंदा पानी पी के यहाँ के लोग बीमार होंगे। मुझे अफसोस होता है एडमिनिस्ट्रेशन पे कि एडमिनिस्ट्रेशन सिर्फ अपनी गाड़ियों में घूमने के लिए है, एडमिनिस्ट्रेशन सिर्फ आला शान महलात बनाने की दौड़ में है, वो अपना घर बनाने की दौड़ में है। मैं आ, मैं आप मीडिया हज़रात का तहे दिल से यहाँ की आवाम की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने वक्त निकाला और हमारी ये प्रॉब्लम जो है, हमारे ये मसाइल जो हैं इस एडमिनिस्ट्रेशन तक आ, ले जाने के लिए हमें जो अपना तआवुन दिया, उसके लिए मैं मीडिया का नहायत ही ममनून हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे इस उम्मीद के साथ कि अगर हमें आइंदा भी कोई मुश्किलात होगी तो हम आपका तआवुन लेंगे और हमें यकीन है कि आप हमारी आवाज़ बनकर हमारी मुश्किलात को आगे एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुँचाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।